दरअसल है कैसा वो समझ लिया जाए। नीरज जी, क्या क्या देखना है, क्या क्या आजकल कुछ ज्यादा एक्शन नहीं हो रहा।
कुछ भी नहीं, कोई एक्शन नहीं। कल भी लेकिन एक्शन वैसे ही था, तीसरे दिन लगातार
है ना, पर अच्छा है हमारे लिए अगर वो वहाँ पे शांत रहे सब कुछ, बिना बात के फोकस डीफोकस हो जाता है।
शांत था कल। कल भी वहाँ पे थोड़ा सा ही दस दस बीस बीस पॉइंट नीचे बंद हुआ है।
हाँ।
<clears throat> कल क्या हुआ वहाँ पे, दो एक एक डेटा आया था प्राइवेट जो नौकरियों वाला, जो प्राइवेट कंपनीज जो यूएस की हैं उन्होंने कितने जॉब ऑप्शन क्रिएट किए उसका नंबर आया था एक लाख तीन हज़ार November में उन्होंने जॉब क्रिएट किए, जो उम्मीद से कम है। उम्मीद थी एक लाख तीस हज़ार की, तो जॉब मार्केट ठंडा पड़ रहा है। जोल्ट भी यही कह रहा है, वीकली वाले भी यही कह रहे हैं, और अब ये मंथली रिपोर्ट भी यही कह रही है। तो ये अच्छी खबर है। हालाँकि नौकरी न मिलना कोई अच्छी खबर नहीं होती, लेकिन यूएस के लिए अच्छी खबर है, ठंडा पड़ रहा है इकॉनमी। तो एक ये डेटा है, मार्केट ने इस पर पॉजिटिव क्यों नहीं रिएक्ट किया? पॉजिटिव इसलिए मार्केट ने नहीं रिएक्ट किया इसमें कि अब उसको ये चिंता भी लग रही है थोड़ी थोड़ी कि फेड क्या वाकई कट की तरफ बढ़ेगा या एक बार और टाल देगा, क्योंकि मार्च मुझे मुझे मेरा कंसर्न है कि मार्च का बिल्टअप बहुत ज़्यादा हो गया है। अब पचहत्तर परसेंट लोग कह रहे हैं मार्च में कट, मार्च में कट, यही देखना प्रॉब्लम करेगा, मार्च में कट नहीं होगा। तो वो बिल्डअप हो रहा है और मार्केट इसलिए ठंडा है, कमज़ोरी नहीं है लेकिन ठंडा मार्केट वहाँ पे गिर रहा है। बावजूद इसके क्रूड में कितना अच्छा सपोर्ट है, पचहत्तर के नीचे आ गया आपका Brent, Brent crude. और उसका भी कारण ये है कि एक तो opec ओपेक वाला झंझट हमने आपको बताया ही था, सप्लाई एलिवेटेड है, बहुत सप्लाई बनी हुई है। कल ई आई ए की रिपोर्ट आई जिसमें बताया गया कि यूएस में बहुत ज़्यादा सप्लाई है पेट्रोल की, बावजूद इसके छः महीने हाई पे प्राइस चल रहा है इसके। तो क्रूड का खेल थोड़ा सा इस समय डिस्टॉर्ट हो गया है। अब देखिए रशिया के मिस्टर पुतिन इस समय सऊदी अरब में है, क्या गुल खिलाते हैं वहाँ पे, लेकिन क्रूड जो है एकदम ठंडा पड़ रहा है और ये भारत के लिए अच्छी खबर, तो ये एक पॉजिटिव है। इसके अलावा कोई भी नोटेबल चीज़ यूएस में नहीं है। तो आप आज भी यूएस क्यूज़ या Global Cues पॉजिटिव मान के चलिए।
भाई साहब, ग्लोब के संकेत दिक्कत वाले नहीं है, पॉजिटिव है, कोनो दिक्कत नहीं। हमारे लिए सबसे इंटरेस्टिंग क्यों, तब और अब की पहली और दूसरी प्लेट आप दिखाओ। तब और अब तो खैर क्योंकि आज ही कंसोलिडेशन का मूड है, बहुत ज्यादा आपको डिफरेंशियल नजर नहीं आएँगे। थोड़ी बहुत इनफैक्ट जो यूएस जहाँ छोड़ा था थोड़ा सा पस्ती है, पर उसके बावजूद गिफ्ट निफ्टी हरे में। इस प्लेट को फ्लिप करोगे सबसे इंटरेस्टिंग डेटा पॉइंट मेरे लिए कच्चा तेल बन जाता है। कल 77 डॉलर्स पे खड़ा हुआ था साढ़े तीन बजे। आज सुबह जब हम मार्केट रिज्यूम करने जा रहे हैं, फिर से ट्रेडिंग करने जा रहे हैं, 74.5 पे है। इस तरह से क्रूड ओवरनाइट करेक्ट कर गया है। चलिए, यह है समीकरण ग्लोब के।